पिछली वीडियो में हमने बात किया कि रिजल्ट आएगा जब आपका आंसर की आएगा, फाइनल आंसर की आएगा, तो आपके सामने एक रिजल्ट आएगा और उसी रिजल्ट के बेसिस पे counseling होगा। अब एक्चुअली में जब रिजल्ट आएगा तो score card जो आपका दिखेगा वो कैसा दिखेगा और उसमें जो चीजें होंगी उसका क्या मतलब होगा, उससे कैसे counseling को प्रोसीड करेंगे, यही हम इस वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे। नमस्कार, मेरा नाम है आशुतोष राय। मैं पिछले सात सालों से यूनिवर्सिटी entrance exam के लिए बच्चों को गाइड कर रहा हूं और आज की वीडियो में हम लोग score card को समझने वाले कि उसमें क्या-क्या डिटेल्स दी होती हैं और कैसे उसको आप counseling में यूज करोगे। तो देखिए, ये 2023 का score card है, ठीक है, 24 में भी आया नहीं है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है कि आपका पहले तो ऊपर बेसिक डिटेल होता है, मतलब नाम आपका, पापा का नाम, मम्मी का नाम, ये सारी। नीचे आपका स्कोर डिटेल्स होता है। अब जैसे जितने subjects का आप एग्जाम दिए रहेगा उतने का नाम रहेगा, उसके आगे एक percentile score रहेगा और उसके आगे क्या होगा कि आप कितना नंबर पाए हो 200 में या 250 में, जनरल टेस्ट है तो वो लिखा रहेगा, ठीक है। पिछली बार नॉर्मलाइज था क्योंकि अलग-अलग पेपर हो रहा था, इस बार सेम पेपर हुआ है, एक ही पेपर हुआ है यूनिफॉर्म, तो आपका नॉर्मलाइज नहीं होगा, ठीक है। हालांकि 29 तारीख को हुआ था केमिस्ट्री और बायोलॉजी और आपका जनरल टेस्ट और इंग्लिश का दो पेपर हुआ है इस सेशन में भी, लेकिन फिर भी नॉर्मलाइज नहीं होगा। जो आप नंबर पाओगे वही नंबर मिलेगा आपको, ठीक है ना। तो normalization क्या है इसके बारे में आपको जानना ही नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि आना ही नहीं तो क्यों समझना, ठीक है। अब देखिए, ध्यान सुनिएगा, जैसे इस बच्चे ने टोटल सात पेपर दिया था पिछले साल, ठीक है। अब इसके क्या था, जैसे मान लीजिए एग्रीकल्चर को लीजिए, तो एग्रीकल्चर में इसके सामने लिखा है बासठ परसेंटाइल पॉइंट में समथिंग लिखा है और मार्क्स लिखा है 107 के करीब है, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि ये 200 नंबर में 107 नंबर ये पाई है और परसेंटाइल का मतलब होता है कि इतने परसेंट बच्चों से ये आगे हैं, मतलब ये बासठ परसेंट बच्चे इनके पीछे हैं, समझे बात को, बासठ परसेंट बच्चे इनसे पीछे हैं। तो जितना ज्यादा परसेंटाइल होगा, किसी का निन्यानवे परसेंटाइल होगा, ठीक है, इसका मतलब निन्यानवे परसेंट बच्चे पीछे हैं। किसी का हंड्रेड परसेंटाइल होगा, इसका मतलब हंड्रेड परसेंट बच्चे पीछे, उसका रैंक क्या है, फर्स्ट है, ठीक है। कई बच्चों का देखिए इसमें क्या होता है, कई बच्चों का हंड्रेड परसेंटाइल आ सकता है, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंटाइल आने का एक ही नियम है क्या, कि अगर आपके सेम मार्क्स आ जाते हैं, ठीक है, तो आप हंड्रेड परसेंटाइलर हो जाएंगे, क्योंकि अगर दो बच्चे का सेम मार्क्स हो गया और हाईएस्ट मार्क्स है तो हंड्रेड परसेंटाइलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये परसेंटाइल का हालांकि कोई यूज नहीं है, बट बस मैं आपको समझा दिया, ठीक है। यूज आपके स्कोर का होगा, जो यहां पे स्कोर लिखा होगा एनटीए स्कोर, ठीक है। अब इसको यूज कैसे किया जाएगा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए आपने छह सब्जेक्ट का एग्जाम दिया है, ठीक है, लेकिन अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर सबसे आसान बीए का लेके चलता हूं, ठीक है ना। अगर बीए के बीएचयू के लिए आप अप्लाई करते हो और वहां जीटी प्लस लैंग्वेज मांगा जाता है आपके सामने, ठीक है ना, तो आपके स्कोर में छह सब्जेक्ट है, उससे उसको नहीं मतलब है, सिर्फ आप जीटी में कितना पाए हो, मान लो जीटी का अगर आपने एग्जाम दिया है और लैंग्वेज में कितना पाए हो, उस चीज का बस ध्यान रखना होगा आपको, और उसके बेसिस पे वो मेरिट बनाएगा। बाकी चार में आपका नंबर एकदम कम है, आप एब्सेंट थे, उससे कोई फर्क उसको नहीं पड़ता है।
अब यहाँ पे मामला फंसेगा, अगर लैंग्वेज बच्चे दो दो ले लिए तो, इंग्लिश और हिंदी दोनों ले लिए तो क्या होगा, तो जिसमें आपके सबसे हाईएस्ट मार्क्स होते हैं उसको काउंट किया जाता है। जैसे साइंस में भी क्या होता है, ठीक है ना, जैसे पीसीबी या जैसे एग्रीकल्चर सब्जेक्ट में होता है पीसीबी कॉम्बिनेशन भी देखने, मतलब आपको ही तीन सब्जेक्ट का मार्क्स ऐड किया जाता है, या तो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या एग्रीकल्चर बायोलॉजी केमिस्ट्री। तो उसमें क्या किया जाता है, वो तीन वो कॉम्बिनेशन लिया जाता है जिसमें आपका हाईएस्ट मार्क्स हो, हमेशा वो कॉम्बिनेशन लिया जाता है, ठीक है। तो आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है। अगर आपने दो लैंग्वेज भर दिया, मान लीजिए इंग्लिश और हिंदी दोनों, तो जिसमें बेस्ट नंबर आएगा वही आपका काउंट करेगा मेरिट बनाने के लिए यूनिवर्सिटी, ठीक है। तो इस तरीके से आपका दिखेगा score card, ठीक है ना, जिसमें आपके परसेंटाइल होंगे और क्या होंगे, एनटीए स्कोर होंगे, ठीक है। कितने बच्चों को लगता है कि वो 100 परसेंटाइल किस सब्जेक्ट में पा सकते हैं या 200 आउट ऑफ 200 या 250 पा सकते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। बाकी बेसिक इंस्ट्रक्शंस या दी रहती है, उसका कोई मतलब नहीं है, कोई यूज नहीं है, बस ऐसा इसका भी कहीं यूज नहीं है, मतलब ऐसा प्रिंट प्रिंट करके, ठीक है, इसी स्कोर के मदद से बस काउंसलिंग जब अलग अलग यूनिवर्सिटी के पोर्टल्स पे होगा तो वहां पे आपको ऑटोमेटिक वो एनटीए से वो यूनिवर्सिटी ऑटोमेटिक वो सारा स्कोर आपका ले लेती है, आपको कुछ उसमें करने की जरूरत नहीं है। आप बस अपना एप्लीकेशन नंबर उसके जाके वेबसाइट पे डालोगे, सारा डिटेल एनटीए के थ्रू खुद ही उस यूनिवर्सिटी के पास आ जाता है, ठीक है। और उसको नहीं मतलब है कि आप छह सब्जेक्ट दियो सात सब्जेक्ट दियो, उससे नहीं मतलब है, ठीक है ना। बस जहां पे टाई होगा, जैसे तीन डोमेन बोला है तो वो डोमेन भी ली जाएगी जिसमें आपका हाईएस्ट मार्क्स हो, तो उससे भी आपको घबराना नहीं है, ठीक है। अब खास करके ड्यू में थोड़ा एक प्रॉब्लम आती है कि आपका जब मार्किंग किया जाता है ना, उन्हीं सब्जेक्ट्स को लिया जाता है जिसमें हाईएस्ट वो नहीं डोमेन तीन, वो जो आपने क्लास ट्वेल्थ में तीन पढ़े हो वही तीन डोमेन होने चाहिए। और अगर मान लीजिए क्लास ट्वेल्थ में तीन सब्जेक्ट ऐसे थे आपके जो एनटीए के उसमें थे ही नहीं, जो एनटीए के सिलेबस में थे ही नहीं, बहुत सारे सब्जेक्ट्स ऐसे होते हैं, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कुछ भी सब्जेक्ट, जैसे आपने एग्रीकल्चर पढ़ा, एग्रीकल्चर एनटीए के मतलब एनटीए के उसमें तो एग्रीकल्चर है ही मान लीजिए, फिर भी ठीक है। जैसे बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स भी होते हैं, ठीक है, जैसे वो सब्जेक्ट्स एनटीए अपने डोमेन सब्जेक्ट्स में ले ही नहीं रहा है, तो सिमिलर सब्जेक्ट्स अगर होगा तो भी उसका काउंटिंग किया जाएगा। अगर आपके ट्वेल्थ में जो सब्जेक्ट्स हैं वो आपने नहीं भरे हैं, ठीक है ना, CUET में उसका एग्जाम नहीं दिया है, ठीक है, मतलब वो अगर एनटीए के एग्जाम्स में था, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका फिजिक्स, एग्जांपल के तौर पे मैं आपको समझाता हूं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीन सब्जेक्ट आपके थे, ठीक है ना, आपको भले बीए करना था तो आपको एग्जाम इन्हीं तीन डोमेन का देना था, अगर ड्यू से बीए भी करना है तो। अगर आपने इन तीनों का फॉर्म ना भर के बस फिजिक्स केमिस्ट्री भरा है और सोचा मैथ की जगह पे कोई एक दूसरा भर देता हूं, हिस्ट्री भर देता हूं, वो मान्य हो जाएगा, तो आप ड्यू के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। बाकी ड्यू की काउंसलिंग के बारे में जिस वीडियो में बात करेंगे उसमें और डिटेल से बात करेंगे उसमें।
तो ये सारी चीजें इसीलिए फॉर्म भरते वक्त बहुत क्रूशियल होती है। counseling के समय हम और डिटेल में बताएंगे हर एक यूनिवर्सिटी के लिए, किस यूनिवर्सिटी के बारे में आप जानना चाहते हो और कौन से कोर्स के बारे में जानना चाहते हो। हम लोग इसके बाद क्या करने वाले हैं कि एक एक कोर्स की मल्टीपल यूनिवर्सिटी की लिस्ट वो बताने वाले हैं कि कैसे किसमें counseling होगा, ठीक है। आप किस कोर्स के बारे में जानना चाहते हो कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा, ठीक है। और धीरे धीरे आपकी सारी counseling के डाउट्स को हम लोग मल्टीपल वीडियोस बना के आपके क्लियर आउट कर देंगे। बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप चैनल हमने बनाया है उसको ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आने वाली सारी अपडेट आप तक व्हाट्सएप पे इजीली पहुंच जाएगी, उसको जरूर से जरूर ज्वाइन करिए। और मुझसे कोई डाउट पूछना हो पर्सनली तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं राय आशुतोष 22 के नाम से। All the best.